हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे केटीएम के ऑल बाइकों के बारे में। केटीएम में कई सारे बाइक मिल जाते हैं हमें इंडिया में, काफ़ी अच्छे अच्छे बाइक मिलते हैं केटीएम में, स्पोर्टी बाइक, लुक जो काफ़ी बढ़िया होता है इन बाइकों का। आज हम जितने भी केटीएम की बाइक मिलते हैं इंडिया में उन सभी के बारे में आज बात करने वाले हैं हम। 125 सीसी से लेकर शुरुआत होती है केटीएम के बाइक की। 125 सीसी में भी काफ़ी पावर दिया जाता है इसमें, काफ़ी अच्छी फीचर दिए गए हैं इसमें। 125 सीसी में भी देखने पर लगती नहीं कि नॉर्मल बाइक है, काफ़ी स्पोर्टी बाइक दिया जाता है 125 सीसी में भी। तो चलिए बात करते हैं इन सभी बाइकों के बारे में इस वीडियो में। वीडियो में नया है तो प्लीज़ लाइक Share Subscribe जरूर करना और कमेंट जरूर करना भाई। नमस्कार दोस्तों, this is Bidu Moto blog. Bidu Moto blog का स्वागत है। सबसे पहले बात करें केटीएम आरसी 125 की। इसकी लुक्स देखें एक बार। लुक देखें तो लगता है कि सेम ही बाइक है और बाइकों से सेम ही बाइक है, पर इनकी पावर और फीचर जो काफ़ी अलग है, काफ़ी डिफरेंस है इनमें। इस बाइक पे हमें हेलोजन बल्ब देखने को मिलता है, टेल लाइट जो है एलईडी मिल जाती है, पीछे भी वही सेम है, डबल कलर दिया गया इसमें, डुअल टोन ऑप्शन के साथ ये बाइक। और इन बाइकों में डबल डिस्क दिया गया है। ये एक स्पोर्ट बाइक है, जैसे कि आपको पता है कि इसकी सीट जो है काफ़ी ऊंची होती है पिनियन के लिए, राइडर के लिए कंफर्टेबल होती है पर पिनियन के लिए थोड़ी दिक्कत होती है, पर सीट की कॉन्स्टिंग काफ़ी अच्छी है। के इंजन की बात करें, उसमें दिया गया है एक सौ चौबीस पॉइंट सेवन सीसी का single cylinder liquid cool engine दिया है इसमें, जो कि प्रोड्यूस करता है maximum power fourteen point seventy five B H power and maximum torque करती है ट्वेल्व एन एम का। सिक्स स्पीड का गियर बॉक्स दिया गया, थर्टीन लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी इस बाइक में। माइलेज जो इसकी फोर्टी की रहती है। इस बाइक में स्विचेबल एबीएस दिया गया, मतलब बोले तो, लेकिन डबल डिस्क दिया गया इसमें। अब टायर की बात करें तो सेवनटीन इंच का ट्यूबलेस टायर दिया गया फ्रंट और रियर में, दोनों चक्कों में फ्रंट और रियर में ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं और काफी मोटे चौड़े टायर दिए गए हैं। आर सी वन ट्वेंटी फाइव की प्राइस की बात करें तो one lakh eighty six thousand ex showroom price इसकी आ जाएगी। इसी सेगमेंट में दूसरी जो बाइक आती है वो होती है KTM Duke one twenty five CC. ये एक नेकेड बाइक होती है, पर इनमें जो फीचर थोड़ी कमी होती है और प्राइस भी थोड़ी सी कम होती है। केटीएम की दूसरी जो बाइक है केटीएम आरसी टू हंड्रेड, ये एक फीचर लोडर बाइक है, देखने में थोड़ी सेम दिखाई पड़ती है पर इससे अच्छी बाइक है ये, फीचर काफी अच्छी दी है इसमें। इस बाइक पे हमें एलईडी हेडलाइट देखने को मिलते हैं, इंडिकेटर भी एलईडी मिल जाते हैं हमें, डीआरएल भी काफी खूबसूरत देंगे वो भी एलईडी। बैक की बात करूँ तो वहाँ भी एलईडी मिल जाती है हमें इस बाइक में। डुअल चैनल एबीएस दिया गया इस बाइक में, सबसे अच्छी बात है। डबल डिस्क का ऑप्शन हमेशा मिलता है, हर बाइक में मिलता है डबल डिस्क का ऑप्शन। इस बाइक पे हमें मिलता है डिजिटल मीटर, बड़ी सी चौड़ी सी डिजिटल मीटर दिया गया इस बाइक में। इस बाइक में हमें one ninety nine point five CC का इंजन मिलता है, वो भी single cylinder liquid cool engine मिलता है। ये बाइक भी सिक्स स्पीड गियर बॉक्स आती है, थर्टीन पॉइंट सेवन लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी रखती है बाइक भी। माइलेज थोड़ी कम है, थर्टी फोर की माइलेज दे दी है। इस बाइक की प्राइस कर तो दो लाख तेरह हजार का एक्स प्राइस है। अब बात करेंगे केटीएम आरसी थ्री नाइन्टी की। ये बाइक काफ़ी फीचर लोडेड बाइक है, काफ़ी स्पोर्टी दिखती है, देखने में काफ़ी अच्छी बाइक है, काफ़ी लोगों के पास ये बाइक है, काफ़ी लोगों की ड्रीम बाइक है। थ्री नाइन्टी सीसी का एक बेस्ट बाइक है ये केटीएम आरसी थ्री नाइन्टी। में मिलता है एलईडी हेडलाइट, इंडिकेटर भी एलईडी मिलती है, डीआरएल वाले खूबसूरत दिए गए हैं इस पर। मीटर जो कि बड़े से चौड़े से मीटर दिए गए वो भी डिजिटल मीटर। इन सभी बाइकों में थर्टीन पॉइंट सेवन लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी दिया गया है, सब में सेम फ्यूल टैंक कैपेसिटी दिया गया है। इंजन की बात करते हैं, 373 सीसी का इंजन दिया गया है। 6 स्पीड का गियर बॉक्स दिया गया इसमें। इसकी माइलेज की बात करें तो 29 की माइलेज दी गई है। ये बाइक जो है ड्यूअल चैनल एबीएस के साथ आती है। इसकी ब्रेकिंग फ्रंट और रियर में डिस्क ब्रेक ऑप्शन देखने को मिलता है हमें। इसमें भी टायर की बात करें तो 70 इंच का ट्यूबलेस टायर देखने को मिलता है हमें। अब इसकी प्राइस की बात कर लेते हैं। इसकी प्राइस की बात करें तो 3,12,000 एक्स प्राइस इसकी। बस आज के लिए उतना ही। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करें, Share करें, सब्सक्राइब तो कर ही दो यार। धन्यवाद।